हेलो वीवर्स, आज हम आपके लिए bell sleeves के कटिंग और stitching लाए हैं, जो कि आप लोग बहुत ही आसानी से bell sleeves को कैसे रेडी कर सकते हैं तो हम यहाँ पर आपको बताएंगे। तो यहाँ पर हमने देखिए स्लीव्स को कट कर लिया है, जो कि हमारी कोहनी तक की आएगी ये स्लीव्स। तो इस हिसाब से आप भी कट कर सकते हैं। अगर आपको इसकी कटिंग ना आती हो तो हमारे वीडियो में देख सकते हैं, और भी वीडियो पड़े हुए हैं, आई बटन में आपको मिल जाएंगे। तो यहाँ पर देखिए हमने कपड़े को फोल्ड कर लिया हुआ है, सॉरी ओपन कर लिया हुआ है इस तरह से, जितना भी हमारा bell sleeves बनाने के लिए कपड़ा है। तो ये देखिए हमने इसकी जो चौड़ाई ले ली है, यहाँ पर आप छोटा भी bell sleeves बना सकते हैं, पर हमें फुल स्लीव्स बनानी थी तो यहाँ पर हम ज़्यादा लेते हैं कपड़ा। तो ओके, हम आपको पहले सिर्फ ऐसे बताते हैं, इसकी चौड़ाई से और लंबाई से आपको कोई मतलब नहीं है। इसको दो फोल्ड में कर लेना है और इसको एक कोने से उठाना है इस तरह से, और जैसे ट्रायंगल बनता है उस तरह से आपको बना लेना है, या समोसा बोल सकते हैं आप, समोसा लुक। और इस तरह से इसको एक फोल्ड किया, फिर हम इसको डबल करेंगे। ये देखिए इसको हम इस तरह से एक और फोल्ड कर देंगे, ठीक है। अब हम यहाँ पर इसकी माप कर लेते हैं। देखिए इस तरह से आपको लेना है, यहाँ पे गोल कट कर देना है जो हमारी स्लीव्स में जॉइंट होगा। तो देखिए जितनी भी हमारी ये चीज़ की लंबाई आ रही है, जो हमारा सीधा पार्ट दिख रहा है, इतनी ही हम लेंथ ले लेते हैं इसकी। और जैसे ये हमारी नाइन इंच आ रही तो हमने थोड़ा सा एक इंच हमने इंची टेप को टेढ़ा किया और एक मार्क कर दिया, फिर हल्का सा टेढ़ा किया, एक मार्क कर दिया, ठीक है। इस तरह से ही आपको पूरा मार्क कर लेना है, थोड़ा थोड़ा सा बढ़ाकर, ताकि हमारा जो राउंड है, मतलब जो हमारी गुलाई है, वो बहुत अच्छे से आ जाए। ये हल्की हल्की सी दूरी पे करिएगा, ज़्यादा मत बढ़ाइएगा, नहीं तो हमारी राउंडिंग अच्छी नहीं आएगी। तो ये देखिए हमने दोनों तरफ कर लिया हुआ है, दोनों साइड, यानी कि इसी तरह से ही आपको लाना है। आप अगर हमारे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन प्रेस करिएगा। तो चलिए देखिए यहाँ पर हमने इसको डार्क मार्क कर लिया ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। तो हम यहाँ पर इसकी जो हमें जो स्लीव्स में जॉइंट करना है तो उसकी हम चौड़ाई कैसे लेंगे, तो हम दो इंच ले लेंगे, डेढ़ इंच ही हमने ली है। तो अगर आपकी ना आए तो आप दो इंच ले सकते हैं, हमारी डेढ़ इंच में आ जाएगी जब हम इसको ओपन करेंगे। तो इसको हम देखिए कट कर लेते हैं पहले तो इस तरह से। हमने जो मार्क किया था हम उसी पे ही कट करेंगे, एक्स्ट्रा जरसों भी नहीं लेना है क्योंकि हमने पूरा यहाँ से लिया हुआ था, ठीक है। तो इस तरह से आपको कट कर लेना है, बहुत अच्छे से कट करिएगा।
ठीक है तो आप इस तरह से इसको यहाँ से एक बार और देख सकते हैं कि हमारा दोनों जो दोनों कोने हैं वो बराबर आ रहे हैं कि नहीं। देखिए हमारे तो बिल्कुल बराबर आ रहे हैं, बिल्कुल इक्वल हैं। आप एक बार इसको एक और फोल्ड कर लीजिए आप चाहे तो। तो हमने और यहाँ पर इसको हम इंची टेप नाप के और इसको कट कर देंगे। यहाँ पर देखिए हमने कट कर लिया अपना, ठीक। और इसको अब हम ओपन करके दिखाते हैं आपको। देखिए कितना अच्छा हमारा बेल आ रहा है, तो इसकी कितनी अच्छी गुलाई आ रही है इस तरह से। ये हमने दोनों दोनों स्लीव्स को एक साथ कट किया है। ये देखिए इस तरह से हमने बहुत अच्छे से कट कर लिया। आप भी इसी तरह से कट करिए और अपनी bell sleeves को रेडी करिए। और स्लीव जैसे नॉर्मली बनती है उसे नॉर्मली बना के और बस इसकी गुलाई को हमें जॉइन कर देना होता है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर हमने अपनी स्लीव्स को रेडी कर लिया हुआ है। तो इस तरह से इसमें हमने गोल देखिए गुलाई दे दी है। ये देखिए इस तरह से हमने अपनी गुलाई दे दी है। मेरी स्लीव्स कितनी अच्छे से रेडी होगी। आप इसे और इसको महीन से आप चाहे तो पीको लगा सकते हैं या सिलाई कर सकते हैं। ये हमने अपनी कुर्ती में भी लगा लिया हुआ है, आपको पहन के दिखा देते हैं। ये देखिए कितना अच्छी, कितना अच्छा घेर है इसमें, ज़्यादा सा घेर है।